हेलो फ्रेंड्स, मैं अमिता। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ यूज़फुल हाउस होल्ड आइटम जो रेगुलर यूज़ में हमें उसका रेगुलर ज़रूरत पड़ता है। मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि फ्रिज का हैंडल हम कैसे बनाएँ। मेरा डबल डोर का फ्रिज है, मैं एक फ्रिज के हैंडल का लंबाई है हमारा नौ इंच और एक हम, एक का लंबाई है ग्यारह इंच। तो हम ये जो बनाएँगे, ये ग्यारह इंच वाले का बना रहे हैं। इसके लिए मैं इसमें फिफ्टी फंदे डालूँगी। जनरल जैसे फंदे डालते हैं, देखिए, जनरल जिस तरह से हम फंदे डालते हैं, उस तरह से हम फंदे डाल लेंगे। इस तरह से। इसमें मैं फिफ्टी फंदे डालूँगी इस तरह। हमारा फ्रिज का चौड़ाई होगा हमारा लगभग साढ़े तीन इंच। तो हम इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच के करीब बनाएँगे। साढ़े तीन इंच है हमारी चौड़ाई तो हम इसे चार इंच बनाएँगे। इसमें हम फिफ्टी फंदे डाल लेते हैं। मैं थोड़ा ये नेवी ब्लू कलर की ऊल ली हूँ क्योंकि फ्रिज का हैंडल है। हैंडल हमारा रेगुलर यूज़ होगा। उसे हमेशा ही हाथ लगेगा हमारा। इसलिए थोड़ा डीप कलर से ही बनाए तो ज़्यादा बेहतर है। देखिए इस तरह बनाएँगे। ये मैं बहुत ही प्लेन बना रही हूँ, जो सारे बिगिनर्स बना सकते हैं। बहुत ही आसान है। ये हमने इसमें फिफ्टी फंदा डाल लिया है। फिफ्टी फंदे डालने के बाद हम इसमें गाटर स्टिच पैटर्न डालेंगे। आप कोई भी डिज़ाइन डाल के इसे बना सकते हैं। इसे दो कलर में भी आप, दो कलर में भी डिज़ाइन डालकर आप इसे बना सकते हैं। इसमें मैं गाटर स्टिच वाले पैटर्न डालूँगी। इस तरह सीधे सीधे दोनों तरफ़ से हम सीधे सीधे बुन लेंगे। देखिए दोनों तरफ़ से हम इसके गाटर स्टिच पैटर्न बनाते हुए कम से कम साढ़े तीन से चार इंच बना लेंगे। इस तरह हम गाटर स्टिच पैटर्न डालेंगे। इस तरह सीधे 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 बनाते जाएँगे। देखिए इस तरह हम सीधे सीधे बनाएँगे। चलिए बना लेते हैं। देखिए ये हमारा साढ़े तीन इंच के करीब, साढ़े तीन इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है, साढ़े तीन इंच के करीब हमारा तैयार हो गया है। इसके बाद हम जैसे घटाते हैं उसी तरह से सीधे सीधे बुनते हुए हम इसे घटा देंगे। देखिए इस तरह से जैसे हम बुन कर घटाते हैं इस तरह से सारे फंदों को इस तरह से ऐसे बंद कर देंगे। देखिए इस तरह से तरह से एक एक करके इसे हम बंद कर देंगे। ये देखिए हमारी ये बनकर तैयार हो गई है। इसमें हम इस तरह के, हम लोग चाहें तो इसमें यहाँ पर बटन होल भी डाल सकते हैं, पर मैंने बटन होल नहीं डाला है। इसमें मैं इस तरह के लगाऊंगी। हम लोग यहाँ पर दो दो इंच का गैप डालकर इस तरह का बटन को लगा लेंगे हम। इस तरह के बटन को लगा लेंगे। और इस तरह के हम बाज़ार में कई तरह के आते हैं, पैच कई सारे आते हैं। आप किसी भी तरह का पैच लेकर आप इसमें इस तरह लगा लीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। चाहे तो आप इसमें हैंडमेड फ्लावर बनाकर हैंडमेड फ्लावर बनाकर भी आप डाल सकते हैं। देखिए इस तरह मैं ऐसे डालूंगी तो ये अच्छा लगेगा। किसी भी तरह का आप डाल सकते हैं। चलिए पहले ये लगा लेती हूँ, फिर आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। देखिए इसकी हमने बटन्स लगा ली हैं, इधर इधर हमने बटन्स लगा लिया है। देखिए इस तरह से। इसके बाद ये जो हमारा स्पेस आएगा, इस तरह से हमारा ये हैंडल आएगा। यहाँ पर हम इसे, चाहे इसे कोई भी इस तरह का जो है उसे हम लगा लेते हैं। चलिए लगा लेते हैं।
देखिए, ये हमारा कंप्लीट हो गया। मैंने इस इस तरह के छोटे से फ्लावर को मैंने इसमें लगाया है। आप कुछ भी बना सकते हैं। आप नीटिंग से भी इसमें बना सकते हैं, चाहे फ्लावर बना के आप इसे डाल, इसमें डाल सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर बताऊंगी कि इसमें मैं फ्लावर कैसे बना के डालूंगी। अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा तो please like, share and subscribe ज़रूर करें। अब बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो आप सभी को मिल सके। Thank you.